हलो बच्चो पिछले वीडियो में हमने अलग-अलग टाइप किए इमेजेज देखे हैं अब हम क्या करते हैं हमने देखा कि हम सब अब हम उसके अलग-अलग गरुप बनाते हैं तुम्हारे पास जो वार्क शीट हैं वो बताओ बताओ क्या लिखा है इस पर इस पर अनिमर एक्षर मतलब हमारे पास यहां पर चार ग्रूप हैं और चार गूप की साब से तुमारे पास जो तस्वीरे हैं उनको रखनी है बताओ लुख्वान तुम्हारे पास क्या है? मेरे पास एक पेर है पेर है क्यमें आएगा ये कौन से ग्रूप में आएगा? ये इड्रिंग में आएगा ये खाने की चीज़ है उके उसके बाद क्या है? उसके बाद मेरे पास मीड है ये भी खाने की चीज में आएगा उके उसके बाद मेरे पास एक टाइगर है टाइगर खाने की चीज में नहीं आता टाइगर के में आएगा देखो तिंग अनिमल अक्शन में टाइगर अनिमल में आएगा ये बच्चा क्या कर रहा है तस्वीर में जम्पश्जा मैं एक तरह का ये क्या है शेक हैड़ी wa gi Вот विःक एक शेक हैंड कर रहा हैं ये क्या है ये क्या है है ये वापस लिए ये पाटि कर रही है ये बाटिक अध difficult ये क्या है ये एक शेक हैंड है ये अक्षन में आएगा ओके ये उसके बाद मेरे पाद एक पांडा है ये एक इनिमल में आएगा मेरी गूड तो तो तुमारे पस कोई भी थिंग नहीं आई तुमारे बता हो मदिहा यह एक टोमाटो है यह ड्रिंक में आएगा ठीक है रुखाने के चीज में आएगा ठीक है रुखान मदद करो माईरा की रखने में हादिमी यह क्या है यह बच्चा बॉलिंग कर रहा है बॉलिंग क्या है एक टरा का एक्शन में ओके तिंग में आएगा गुट बहुत अच्छे तुम्हारे बताओ माईरा थीक में आएगा नहीं यह तस्वीर में क्या कर रहा है बच्छा पेंटिंग कर रहा है पेंटिंग क्या है गोड रबटा कैमरे पर बता हूं तुम्हार बाहर जा रहा है और यह चीज में आएगा, क्या है वो पेंसी, यह एक साइकल है, यह में जिए जिए में आएगा, ठीक है, बहुत अच्छे, देखा इससे पहले हमारे तस्वीरी किस तरह से लग रही थी, और अब सारी चीजे क्या हो गई है, हमारी गूरूप हो गई है, आगे तुम्हें किस तरह से कैटेग्राइज करना है चीजों को, ग्रूपिंग को यहाँ पर कैटेग्राइज भी कहते हैं, ठीक है, समझ आया, ओके,